आप सभी को मेरी नमस्ते और जय हिंद। मेरा नाम ABHAS SAINI है, Verbal Maths By ABHAS SAINI में आप सभी का स्वागत है। देखिए, जिस घड़ी का इंतजार सबको रहता है और मुझे भी रहता है, वो घड़ी आ गई है। SUPER 100 बैच मैं अनाउंस कर रहा हूँ 2024 के लिए। ये जो बैच है इसके बारे में आपको पूरी जानकारी इस वीडियो में मिल जाएगी। ऑल दो एडमिशन शुरू हुए हुए दो दिन हो गए हैं, लेकिन वो सिर्फ ऐप पे बनाया था मैंने इवेंट, लेकिन उसके बारे में अभी ओपनली नहीं बताया था, ठीक है। तो अब मैं ओपनली बता रहा हूँ, सारी बातें बता रहा हूँ। और जिन बच्चों को स्पार्टन्स का वेट है 2024 के, तो मैं बता दूं इस बार मैं दोनों बैचेस साथ में ला रहा हूँ। दोनों 16 नवंबर से स्टार्ट हो रहे हैं, दिवाली मना के, भैया दूज मना के, ठीक है। तो इसके बारे में जानकारी कंप्लीट आपको वीडियो देखने पे मिलेगी, ठीक है। बहुत ही आउटस्पोकन मेरी अनाउंसमेंट रहती है, बहुत ही क्लियर कट रहती है, ऑनेस्ट तरीके से हम बताते हैं सारी चीजें। आप एंड तक सुनेंगे, आपको बहुत ज्यादा क्लैरिटी मिलेगी, ठीक है। सबसे पहले तो देखो, ये जो SUPER 100 बैच है, बहुत सारे बच्चों को ना SUPER 100 SUPER 100 SUPER 100 तो पता है, लेकिन उन्हें आज तक ये नहीं पता कि ये एक मेंस का बैच होता है। अब बहुत सारे बच्चों के माइंड में आ रहा होगा कि मेंस का बैच अभी क्यों ला रहे हो, वो भी 2024। तो यार 2023 में भी क्या हुआ था कि टाइम नहीं मिला था प्री के बाद, तो हम मैंने प्री के बाद कोई नया बैच नहीं लेकर आया था मैं, तो पहले ही लाकर देना पड़ता है मेंस का बैच, क्योंकि ये लोग क्या करते हैं एसएससी वाले, अब जब प्री हो जाता है उसके बाद बहुत ज्यादा टाइम नहीं देते। तो ये मेंस का बैच है, किन के लिए इंपॉर्टेंट है वो आप ध्यान से देखना, अगर आप कनेक्ट करोगे तो आप ले सकते हैं। देखिए हाईलाइट्स बता देते हैं, मेनली फोकस कंसेप्ट क्लैरिटी पे रहती है, ठीक है। अगर किसी को सिर्फ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन वगैरह ये सब रहता है तो वो आप खुद भी कर सकते हो, लेकिन कंसेप्ट क्लैरिटी होनी बहुत जरूरी है, ठीक है। जैसे इस बार का मेंस भी आपने देखा होगा कि कंसेप्ट क्लैरिटी पे ही आया, ऐसा नहीं है कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से मदद नहीं मिलती, मदद मिलती है, बिल्कुल मिलती है प्रैक्टिस करने पे, लेकिन अगर आपके कंसेप्ट क्लियर है किसी पर्टिकुलर टॉपिक को लेकर तो आपको बहुत ज्यादा फायदा होता है, ठीक है। और एग्जाम ओरिएंटेड मेथड्स पे ध्यान देता हूँ मैं, लल्लू लल्लू मेथड्स या फिर ऐसे मेथड्स नहीं बताता जो सिर्फ यूट्यूब पर आते हैं और पेपर में नहीं आते, ठीक है। जो आपको उसी दिन समझ में आते हैं, पेपर में समझ में नहीं आते, ऐसी वाली चीज नहीं बताता मैं, ठीक है। शॉर्ट और कंसाइज कोर्स रहता है, बहुत ही छोटा कोर्स रहता है, लगभग 120 घंटे के आसपास का कोर्स रहता है SUPER 100, ठीक है। इसी के आसपास घूमता है 120, जैसे पिछली बार वाला जो था 120 प्लस मैंने एड ऑन क्लासेस दी थी थोड़ी सी, तो 20 घंटे के आसपास, मतलब 140 के आसपास बैठा था वो, ठीक है। शॉर्ट अप्रोचेस और डायरेक्ट रिजल्ट जहां पे जरूरत होते हैं, ज्यादातर ये सब चीजें जो रिक्वायरमेंट होती है वो ज्योमेट्री टाइप के चैप्टर्स में और ट्रिग्नोमेट्री और बहुत सारी ऐसी सब में ही होती है, किसी किसी चीज में, आप सारी चीजें तो नहीं बता सकते, बट जहां पे रिक्वायरमेंट होती है वहीं पे आपको बताते हैं। पीडीएफ मिलेगी क्लास वीडियो प्रैक्टिस शीट की, ये पीडीएफ वगैरह मिलती है, ठीक है। जितने भी TCS जो अदर एग्जाम कराता है, ठीक है, उसके हिसाब से अब बहुत सारे बच्चों के माइंड में आ रहा होगा कि इस बार भी TCS कराएगा। देखो ऐसा है, TCS पहले भी नहीं कराता था, मतलब जो क्वेश्चन बनाते हैं ना एक्चुअल में, वो थर्ड पार्टी बनाती है। काफी सारी कंपनीज होती है जो क्वेश्चंस बनाती है, तो ये लोग क्या करते हैं, किसी और को टेंडर दे देते हैं या फिर साइड बाय साइड उनसे काम करा रहे होते हैं और वो लेते हैं। तो मैथ्स बदलेगी नहीं, ठीक है, मैथ्स नहीं बदलेगी, लेकिन हाँ पूछने का तरीका बदल सकता है। तो इस बार बहुत ज्यादा मजा आने वाला है बच्चों को, क्योंकि उनको ये बात तो क्लियर पता चल जाएगी कि अगर वेंडर चेंज हो गया तो यार कैसा पेपर आएगा, उस तरीके से वो परेशान रहेंगे, तो थोड़ी गाइडेंस की रिक्वायरमेंट होगी, मुझे ऐसा लगता है, ठीक है। अब लाइव और देखो लाइव क्लासेस और रिकॉर्डेड, जैसे कुछ चैप्टर ऐसे रहते हैं जो मैं लाइव नहीं पढ़ाता। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं बात करूं हाइट एंड डिस्टेंस, तो हाइट एंड डिस्टेंस एक बार ही ऐसा बना दिया कि उससे बाहर कभी नहीं आएगा। कोऑर्डिनेट एक ही बार ही ऐसा बना रखा कि उससे बाहर नहीं आएगा। तो मैं कुछ चैप्टर ऐसे होते हैं जिनकी मैं लाइव क्लासेस नहीं लेता, रिकॉर्डेड क्लास लेता हूँ, लेकिन जो मैक्सिमम चैप्टर होते हैं उनकी लाइव क्लास लेता हूँ। मैक्सिमम मतलब मैक्सिमम के सारे चैप्टरों की लाइव लेता हूँ, लेकिन कुछ चैप्टर ऐसे होते हैं जैसे पार्टनरशिप हो गया, ये सब इनकी नहीं लेता मैं, ठीक है। और बायलिंगुअल कंटेंट रहता है, लेकिन जो मैं बोलता हूँ वो हिंदी में ही बोलता हूँ, ठीक है। जैसे मैं यूट्यूब पे बोल रहा हूँ इस टाइम पे, आप यूट्यूब की वीडियो देख सकते हो, 1600 प्लस वीडियो है, ठीक है। कहने वाले तो ये भी कह देते हैं कि इनको सिर्फ, ये तो सिर्फ पेट के लिए पढ़ाते हैं, तो भाई आपकी मर्जी है, ये आपकी सोच है, हम सोच नहीं बदल सकते किसी की। और मेरा एक क्लियर कट रूल भी है कि मैं एक हद तक ही समझा सकता हूँ, उसके बाद मैं नहीं समझा सकता, क्योंकि फ्रस्ट्रेशन जो इस बार है बच्चों में वो बहुत ज्यादा है, उसकी वजह बच्चे खुद है, वो भी आपको मालूम होगा, क्योंकि एक धारणा बना लेते हैं हर बारी। अब इस बार जो, इस साल जो धारणा बनेगी बच्चों की वो ये बनेगी कि मैथ्स मुश्किल आएगी, लेकिन ऐसा नहीं होगा, क्या पता आसान आ जाए, क्या पता एवरेज आ जाए। तो इसको इसलिए आपको एक वेटेड एवरेज तरीके से तैयारी करनी पड़ती है कि भाई इसकी ऐसी, इसकी ऐसी, इसकी ऐसी। एक ही तरफ भागोगे तो धोखा मिलेगा ही मिलेगा, सिर्फ जीके की तरफ भागोगे तो धोखा मिलेगा, सिर्फ इंग्लिश की तरफ भागोगे धोखा मिलेगा, सिर्फ मैथ्स की तरफ भागोगे तो भी धोखा मिलेगा। तो इसलिए शॉर्ट एंड कंसाइज तरीके से पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है। लेकिन बच्चे अपनी चलाते हैं, मानते बहुत कम ही है, जो मानते हैं वही सेलेक्ट हो जाते हैं, ठीक है। ये देखो सीजीएल मेंस के लिए है, लेकिन बहुत सारे बच्चे इन सब टॉपिक्स के भी लिए भी ले लेते हैं। एक्चुअल में ये जो किसके लिए, अगर मैं बात करूं, अगर हम बात करें कि ये है किसके लिए, टारगेट ऑडियंस क्या है, टारगेट ऑडियंस वो है जो ऑलरेडी सिलेबस कर चुकी है। भाई सिलेबस आपका हो चुका है, फिर से समझो, SUPER 100 उन बच्चों के लिए बिल्कुल भी नहीं है जो बच्चे स्लो पढ़ते हैं, जो बच्चे चीजों को डिले करते हैं, जो बच्चे सिलेबस ढंग से पढ़ ही नहीं पाए। एक बार आपने सिलेबस पढ़ रखा है, हाँ आपको सिलेबस पढ़ने के बावजूद भी चीजें नहीं आती ढंग से, आप स्कोर करना नहीं जानते। एक सिलेबस पढ़ना अलग चीज होती है, स्कोर करना अलग चीज होती है, ठीक है। जब आप सिलेबस एक बार पूरा पढ़ लेते हो तो फिर आपको पता चलता है यार जहां से भी हमने सिलेबस पढ़ा है उससे हमें को समझ में तो आ गया, थोड़ा बहुत क्लियर हो गया, लेकिन मैं तब भी मॉक में स्कोर नहीं कर पा रहा। तो ये उन लोगों के लिए जो स्कोर नहीं कर पाते या स्कोर उनका अटक गया, शुरू में वो स्कोर कर पा रहे थे लेकिन उनका स्कोर एकदम से अटक गया, ठीक है।
तो उन लोगों के लिए है स्पेशली, ठीक है। और आपको मालूम है कि इस बार क्या होने वाला है, जो प्री पिछली बार जो हुआ था कि भाई प्री को भी लोग इस बार बहुत सीरियस लेंगे, ऑब्वियस सी बात है, ठीक है। तो अब लोग लग रहा होगा कि मेंस बैच है ये कैसे मदद करेगा, अभी क्यों लें हम, तो भाई ऐसा है कि मैथ्स के लेवल के हिसाब से लिखा हुआ है कि मैं मैथ्स का लेवल मेंस के हिसाब से पढ़ाऊंगा। आप एक्चुअल में एसएससी में बहुत ज्यादा लेवल का डिफरेंस नहीं होता, लेकिन मेरा जो पढ़ाने का तरीका होता है स्पार्टन्स और SUPER 100 में थोड़ा अलग रहता है, ठीक है। सेम चीज मैं स्लो पेस से पढ़ाता हूँ स्पार्टन्स में, सेम चीज मैं थोड़ी पेस ज्यादा रखता हूँ, स्ट्रिक्ट बहुत ज्यादा रहता हूँ SUPER 100 में, बहुत ज्यादा स्ट्रिक्ट रहते हैं। जैसे स्पार्टन्स की वैलिडिटी आपको भरपूर मिलेगी, SUPER 100 की कभी भी नहीं मिलेगी, क्योंकि हम SUPER 100 में वो बच्चे लेते ही नहीं है जो बच्चे सीरियस नहीं होते, क्योंकि जो बच्चा सिलेबस कर चुका है या फिर जो पका हुआ चावल है, थोड़ा सा भी पका हुआ चावल है, वो ये बात जानता है कि कितना इंपॉर्टेंट है चीजों को टाइम से खत्म करना। अगर कोई बच्चा ऐसा है जो ये चाह रहा है कि मेरे को बस एक बार मिल जाए और मैं अपने हिसाब से करूंगा, तो आपके लिए ये कोर्स है ही नहीं, बल्कि मैं ही नहीं हूं आपके लिए। आपको कोई और टीचर ढूंढना चाहिए जो मीठी मीठी बातें कर पाए, ठीक है, और जो हर बात पे अप्रिशिएट करे, जो ताने ना मारे। मैं तो बहुत ताने मारता हूँ भाई, हर बात पे ताने मारता हूँ मैं, ठीक है, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि आप मेरे छोटे भाई बहन की तरह ही हो। जैसे मैं बिहेव अपने छोटे भाई बहन से करता हूँ, मैं वैसे ही आप लोगों के साथ भी करता हूँ। बस फीस का है कि भाई वो पता नहीं देता देगा नहीं देगा, लेकिन हाँ इतना है क्योंकि हमारा भी घर है, हमें भी काम चलाना पड़ता है, ठीक है। लिमिटेड बैच रहते हैं, जैसे पिछली बार अभी SUPER 100 मेरा पिछले काफी सारे महीने से नहीं आया, ठीक है, तो बैच का लालच नहीं करता मैं, ठीक है। और देखो वैलिडिटी जो है एंड ऑफ द कोर्स तक है इसकी, SUPER 100 की एंड ऑफ द कोर्स है, मेंस मेंस तक नहीं है। अब बच्चों को लग रहा होगा ये तो बहुत गड़बड़ वाली बात हो गई। देखो अगर आप मेरे पे ट्रस्ट करते हो तो आपको पता होना चाहिए कि हम अपने हिसाब से कराएंगे, आपको इनफ टाइम मिलेगा। अगर कोई बच्चा सोच रहा है कि आज मैंने क्लास ले ली और अब मैं एक हफ्ते तक क्लास नहीं लूंगा, तो वो बिल्कुल भी मैं सर्वाइव ही नहीं कर पाएगा। हर बार ऐसे बच्चे आते हैं हमारे पर, और मैं हर बार अनाउंसमेंट में मना करता हूँ, कोई भी बच्चा अभी जाके पिछली वाली अनाउंसमेंट देख ले, उसमें भी मैंने यही चीज बोल रखी है कि नहीं, आप अगर ध्यान से देखें पिछली बार मेरा बैच लेकिन काफी लेट आया था, इस बार थोड़ा जल्दी आ रहा है, लेकिन जो टाइम ड्यूरेशन मिलती है वो कमी मिलती है। SUPER 100 में हम कमी देते हैं end of the course. Plus मैं एक हफ्ता और दूंगा कि भाई अगर कोई बच्चा जैसे मान लो कुछ चीजें रह गई तो एक हफ्ते तक और रहेगा, एंड होने के बाद बताया जाएगा प्रॉपर कि भाई ये है, अब एंड होने के बाद आपके पास एक हफ्ता है, अब इसको खत्म कर लो। अब बहुत सारे बच्चे सोचते हैं कि यार हम रिवीजन कैसे कर लेंगे, हमसे तो रिवीजन नहीं हो पाएगी। तो भाई ऑब्वियस सी बात है, इस चीज का पूरा ध्यान रखा जाता है। आपको जो पीडीएफ मिलती है, क्लास की पीडीएफ मिलती है क्वेश्चन वाली, अगर आप वीडियो से ही बार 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 रिवीजन करने की सोच रहे हो तो ऐसा नहीं होता। इस तरीके से वीडियो में पहले ही पढ़ा देते हैं कि आपको दिक्कत आएगी नहीं, जो रिवीजन करोगे पीडीएफ से कर लोगे कोई दिक्कत ही नहीं आएगी। और यार अगर हम अपनी हैबिट ही नहीं सुधारेंगे, देखो मार्केट में दो दो साल वाली वैलिडिटी वाले, एक एक साल वाली वैलिडिटी वाले भी हैं, ठीक है, लेकिन आप आपको पता होगा नंबर ऑफ सिलेक्शन किस हिसाब से रहता है उनका, कितना सही है कितना नहीं, ये तो आपको पता होना चाहिए। नहीं पता तो पता करो आप। 2022 का जो भी रिजल्ट है उसकी मैं वो भी डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में, पिन कर दूंगा वीडियो, ठीक है, आप देख लेना। ओके।
एक्सटेंशन नहीं दिया जाएगा एक हफ्ते का, वो भी मैंने, क्योंकि मैंने सोचा है कि हाँ खत्म होने के बाद एक हफ्ता दूंगा, उसके बाद नहीं दिया जाएगा। मैं बिल्कुल भी नहीं देता। बहुत सारे बच्चे सोचते हैं, बहुत सारे लोग बोलते हैं हमारे घर में जेन्युइन था, ये था, वो था, या ठीक है मैं समझता हूँ सारी बातें, लेकिन हम अगर बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट नहीं होंगे तो बात नहीं बनेगी। तो मैं हमेशा स्ट्रिक्ट ही रहता हूँ, ठीक है। जिस दिन सिलेक्शन हो जाता है उस दिन आप मेरे फ्रेंड्स हैं, लेकिन उससे पहले आप ये इन्वायरमेंट फील करोगे कि बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट है, ठीक है। और ये जो मीम्स वगैरह रहते हैं वो सिर्फ एक अलग साइड रहती है, क्लासेस में नहीं मिलता, ठीक है। जो भी सीरियस एस्पिरेंट्स हैं जो टाइम की रिस्पेक्ट करते हैं, ये बैच उन्हीं के लिए है। फिर से हम बता रहे हैं, बहुत सारे लोग हाइप क्रिएट होने की वजह से बैच ले लेते हैं कि हाँ यार वो वो वाला बैच मैंने सुना, उसकी बहुत तारीफ सुनी है, और बहुत सारे सिलेक्शन है, मैं तो गिन गिन के थक गया, तो मुझे लेना है। यार अगर सिर्फ हाइप से कर रहे हो और पता चल रहा है कि यहाँ पे तो यार इतने ज़्यादा स्ट्रिक्ट एनवायरनमेंट है और ये सारी चीज़ें हैं कि भाई हम टाइम, अगर मेरी तो आदत ही ऐसी कि मैं तीन चार दिन में एक बार क्लास देखता हूँ, ठीक है, वही वाली हाथ आदत हो गई कि एक हफ्ते में मैं एक जिम जा रहा हूँ, एक दिन जिम जा रहा हूँ, मेरी बॉडी नहीं बन रही, वही वाली हिसाब हो गया। और बंदे बोल रहे हैं कोई बात नहीं यार, ये तो जिसका जिम है वो भी बोल रहा है कोई बात नहीं, फीस तो आ रही है, लेकिन हमारे साथ ऐसा नहीं चलेगा भाई, ठीक है। तभी सिलेक्शन सबसे ज्यादा आपको मिलते हैं यहाँ पे, ठीक है। अब कुछ क्वेरीज होती हैं कि मोड ऑफ कोर्स क्या होता है, लाइव और रिकॉर्डेड सेशन रहते हैं। क्लास टाइमिंग आपकी ढाई बजे रहेगी, Monday to Saturday, Monday to Saturday लगभग दो घंटे की क्लास होती है, ठीक है, माइनस प्लस हो सकता है लेकिन दो घंटे के आसपास रहता है टाइम, ठीक है। प्लेटफॉर्म एंड्रॉयड ऐप है सिर्फ, ठीक है, इसके अलावा कोई मैक पे नहीं चलेगा, लैपटॉप पे नहीं चलेगा, ये सब नहीं चलेगा, ठीक है। कोर्स जो है आप एक्सेस कर सकते हो, किसी भी एक एंड्रॉयड डिवाइस पे चलेगा, ठीक है। One device one one device policy होती है, ठीक है, कोई स्विचिंग नहीं होती। अगर आपने एंड्रॉयड फोन पे चलाना है, या तो फोन पे चलाना है या फिर टैब पे चलाना है, या तो फोन पे चलेगा या फिर टैब पे चलेगा, ठीक है, किसी एक डिवाइस पे आपका चलेगा, स्विचिंग नहीं होगी, ये ध्यान रखना। लैंग्वेज ऑफ क्वेश्चन जो रहते हैं बायलिंगुअल रहते हैं, हिंदी की तो, तो लैंग्वेज तो दोनों में रहती है, ठीक है। पीडीएफ भी बायलिंगुअल रहती है, प्रैक्टिस शीट्स मिलती है, क्लास की क्वेश्चन आंसर की भी मिलती है और क्लास के क्वेश्चन भी मिलते हैं, ठीक है। क्लास के क्वेश्चन की भी मैं वैसे ही देता हूँ ताकि कोई बच्चे नोट्स बना ले कि भाई ये है, ये आपकी क्लास है, आप इसमें लिख सकते हो। कई बच्चे अपने हाथ से बनाते हैं, कई बच्चे बने बनाए, तो बने बनाए से ज़्यादा लोग रेफर रेफर करते हैं, बने बनाए ज़्यादा रेफर करते हैं, लेकिन आदत की बात होती है, आपको अपनी आदत के हिसाब से करना है। कोर्स फीस वही, कोई भी चेंजेस नहीं है फीस में, ठीक है, जो पिछले साल थी वही है, ठीक है। One time payment, non refundable. Last date to enrol पंद्रह तारीख, सोलह तारीख से बैच शुरू है, सोलह तारीख से स्पार्टन्स का भी बैच शुरू है 2024 का। ऑलरेडी मैं एक 2024 का बैच कंप्लीट करने वाला हूँ, ठीक है, 90% कंप्लीट हो चुका है वो भी, और एक और बैच लाएंगे हम, ठीक है। लेकिन स्पार्टन्स के बैच की वैलिडिटी मेंस तक होती है, और स्पार्टन्स उनके लिए जो थोड़ा सा स्लो लर्निंग होती है और जिनको ज़्यादा वैलिडिटी चाहिए होती है, और वही जो जो चीज़ हम दो महीने में कराते हैं वहाँ पे हम चार महीने में कराते हैं, ठीक है, तो ये फर्क आता है, ठीक है। उसकी अनाउंसमेंट देखो, अगर ट्रस्ट है और स्पार्टन्स से आपको लग रहा है कि स्पार्टन्स ले लेना चाहिए तो ले लो, अभी ले लो। लेकिन अगर आप सोच रहे हो कि यार मेरे को एक और अनाउंसमेंट चाहिए स्पार्टन्स की, तो मैं थोड़े दिन में उसकी भी अनाउंसमेंट लेकर आऊंगा, वो देख लेना, फिर ले लेना, ठीक है।
अब देखो, अगर हम बात करें पेमेंट डिटेल, जिसको ऐप से लेना है, ठीक है। अब कई लोगों के दिमाग में ये भी एक चीज आ रही होगी कि ड्यूरेशन क्या है। ड्यूरेशन जो लगभग रहती है, जो मतलब चलेगा कितना, दो ढाई महीने में, दो ढाई महीने तीन महीने के आसपास कोर्स चलेगा, ठीक है। मैं चेंजेस करता भी रहता हूँ, वो डिपेंड करता है एसएससी पे, क्योंकि एसएससी डेट्स भी बहुत ज्यादा चेंज करता है। मान लो अगर एसएससी ने डेट्स बहुत लेट निकाली तो थोड़ा हम इसमें थोड़ा स्लो कर देंगे कि भाई अभी डेट ही नहीं निकली, ठीक है, उस हिसाब से, क्योंकि आपसे कनेक्ट भी रहना है, क्योंकि हमें आपसे रिजल्ट चाहिए, ठीक है। कनेक्ट तो मैं मेंस तक रहने वाला हूँ, ठीक है। और जो ड्यूरेशन रहती है वैसे वो मैंने आपको बता दी कितने आवर्स की होती है, तो उस हिसाब से आप अंदाजा लगा सकते हो, लगभग साठ साठ क्लासेस, साठ पैंसठ क्लासेस, ठीक है। इस बार थोड़ी बढ़ा दी थी क्योंकि एड ऑन्स भी डाले थे, थोड़ा सा आइडिया था ना कि जा सकता है पेपर। तो या तो आप ऐप से ले लो, ऐप लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ऐप से सीधा ले सकते हो। जिसको कार्ड से लेना है, नेट बैंकिंग से लेना है, वो ऐप से ले सकता है। लेकिन ऐप में ना हमारे यूपीआई करने का ऑप्शन नहीं है, ठीक है। तो अगर किसी को यूपीआई लेना है तो वो मैनुअली ले ले। आपको यूपीआई इस नंबर पर करना है, चौदह अट्ठाईस दस नब्बे बारह, सही है नंबर, इस नंबर पर यूपीआई करो, ठीक है। नेट बैंकिंग मैनुअल भी कर सकते हो, मतलब मैनुअल तरीका भी है लेने का। और उसके बाद जैसे ही आपने पेमेंट कर दी इस नंबर पे, आप स्क्रीनशॉट जो पेमेंट का है जिसके अंदर पूरी डिटेल्स होती है वो वाला स्क्रीनशॉट, जिसके अंदर लिखा होता है ट्रांजैक्शन आईडी, यूटीआर नंबर, इस तरीके से आता है। शेयर रिसिप्ट का ऑप्शन आता है, रिसिप्ट आप पूरी पूरी इस नंबर पर भेज सकते हो। ये दूसरा नंबर है व्हाट्सएप, सिर्फ व्हाट्सएप आपको भेजना है व्हाट्सएप पर, ठीक है, ऐसे भेजना है, तो आपको पूरी डिटेल्स मिल जाएगी, आपका कोर्स चालू हो जाएगा, ठीक है। सोलह तारीख तक पेशेंस बना के रखना। सिर्फ व्हाट्सएप क्वेरीज होती है, कॉलिंग नहीं होती, ठीक है। कॉलिंग बंद हुए हुए दो साल हो गए, अब पिछली बार डेढ़ साल बताया था मैंने, अब दो साल हो गए, दो साल से ज्यादा हो गए, कॉलिंग फैसिलिटी है ही नहीं, सिर्फ व्हाट्सएप क्वेरीज है, ठीक है, कोई फैसिलिटी कॉलिंग की नहीं है। आई होप सारी क्वेरीज क्लियर हो गई होंगी। इसके अलावा भी अगर आपको कोई क्वेरी है तो भाई मेरे हिसाब से आपको किसी बैच की जरूरत नहीं है, ठीक है। अगर आप बहुत ज्यादा कंफ्यूज हो तो आप परेशान हो जाओगे, ठीक है। कई बार ऐसा होता है कि हम इतने ज्यादा कंफ्यूज होते हैं, हम सिर्फ अपना टाइम वेस्ट करते रहते हैं, और टाइम वेस्ट वो बढ़ता चला जाएगा, बढ़ता चला जाएगा, बढ़ता चला जाएगा। इस टाइम पे जो माहौल चल रहा है, बच्चे ब्रेन वॉश भी कर देते हैं एक दूसरे का कि ठीक है ठीक है यार कोई जरूरत नहीं है, ये नहीं है। वो पिछले बार भी हुआ था, हर बार होता है वो, कोई भी फर्क नहीं आता, सारी चीजें हर बार होती है। जैसे कई लोग सोचते हैं ना कि यार वो लेजेंड, एक कैटेगरी आ जाती थी कि ये बंदा लेजेंड है क्योंकि ये सबसे पहले आया था, लेकिन वो हिसाब किताब बाद में भी चल रहा है, आज तक वो हिसाब किताब चल रहा होता है, ठीक है। कुछ चीजें पहले की वो अभी तक चल रही होती है। तो यार कोशिश करो कि समझदार बनो थोड़ा सा, ठीक है, अपने बारे में खुद सोचो, आपको किस हिसाब से कनेक्ट करना है, क्या करना है क्या नहीं करना। Admission Open हो चुके हैं, एडमिशन ले लीजिए। अगर आप टाइम से खत्म कर देंगे, अभी टाइम से खत्म कर देंगे तो आपके पास भरपूर टाइम होगा रिवीजन करने का।
और मेंस के लिए आपके पास काफी टाइम रहेगा, मेरा ये मानना है, ठीक है। तो इसलिए मैंने टाइम से इस बार SUPER 100 लॉन्च किया, पिछली बार थोड़ा लेट लॉन्च किया था, इस बार मैंने टाइम से लॉन्च किया है। 16 नवंबर को दोनों बैच मेरे आ रहे हैं 2024 के, ठीक है, एक ये वाला और एक ये वाला, और एक ऑलरेडी फाउंडेशन, जैसे मान लो किसी को और स्पीड में करना है, कोई बच्चा ऐसा है जो बहुत वो बोल रहा है ठीक है मेरे को लाइव क्लासेस से मतलब नहीं है, तो आप ऐप पे जाके देखेंगे एक फाउंडेशन नाम का, स्पार्टन फाउंडेशन नाम का कोर्स है, 90% ऑलरेडी खत्म हो चुका है, तो वो उसकी वैलिडिटी भी मेंस तक है, तो वो लो खत्म करो। सब अपने कंफर्ट जोन के हिसाब से करना है, किसी को देख के नहीं करना, ठीक है। आपकी लड़ाई खुद से है, आपका सिलेक्शन आप खुद दिलवा सकते हो और कोई नहीं दिलवा सकता। आई होप कि ये जो मैंने बोला, ठीक है, ये चीज आपको सब कुछ क्लियर हो गई होगी। जिसको लगता है कि हाँ हम मदद कर सकते हैं वो ले ले, ठीक है। उसके बाद बाकी जो रिजल्ट वगैरह देखने होते हैं आपको कि किस हिसाब से बैचेस के रिजल्ट होते हैं, तो आप ऐसे डाल के लिख सकते हो 2020 का SUPER 100 का रिजल्ट क्या है, आपको दिख जाएगा, वीडियोस बनी हुई है, 21 का क्या था, 22 का क्या था, ऐसे देख लो तो आपको थोड़ी क्लैरिटी मिल जाएगी जो नए बच्चे हैं खासतौर पे उनको, ठीक है। चलिए, thank you so much, session dismissed, bye bye.